Welcome to Study Exam Academy. मेरे प्यारे साथियों, आज हम मई महीने के जितने भी करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्न है वो उन सभी प्रश्नों को कवर करेंगे। एक भी प्रश्न ऐसा नहीं छोड़ेंगे जो कि एग्जाम में आए और हमने पढ़ा न हो। तो साथियों, वीडियो को अंत तक देखना। इस छोटी सी 10 मिनट की क्लास में मैं बहुत सारे प्रश्न आपको कवर करवा दूंगा बहुत ही कम समय में, ज़्यादा समय नहीं लूंगा। पहला प्रश्न है, कोरोना वायरस की वजह से आर्थिक मंदी की चपेट में आने वाला दुनिया का पहला विकसित देश है। तो दुनिया का पहला विकसित देश है, इसका राइट आंसर भी होगा जापान। जापान की राजधानी टोक्यो। तो साथियों, ये वो प्रश्न है जो अधिकतर विद्यार्थियों के एग्जाम में गलत होगा, तो इस प्रश्न का विशेष तौर से ध्यान रखना। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है अपना साथियों आपके सामने स्क्रीन पर, आरबीआई ने रेपो रेट दर को घटाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? अतः इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा चार प्रतिशत। इससे पहले मैं बात करूं तो चार पॉइंट चार जीरो प्रतिशत इसकी रेपो रेट दर थी। अगला प्रश्न, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है। अतः इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा डॉक्टर हर्षवर्धन, जो कि स्वास्थ्य मंत्री है। अगला प्रश्न, अम्फान तूफान से सर्वाधिक प्रभावित राज्य है। तो अम्फान तूफान ने सर्वाधिक प्रभावित किया है पश्चिम बंगाल को। इसका राइट आंसर सी होगा। और इसके साथ में उड़ीसा भी प्रभावित हुआ था, ये भी ध्यान रखना। और हाल ही में गुजरात में, महाराष्ट्र में भी एक चक्रवात आया हुआ है, उसका भी नाम आप याद रखना। अगला प्रश्न है, नेपाल ने अपने नक्शे में भारत के किस हिस्से को शामिल किया है? ए है लिपुलेख, बी है काला पानी, सी है लिम्पियाधुरा और डी है सभी। अतः इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा, ये तीनों ही इसके अंदर शामिल है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। अगला प्रश्न, टिड्डियों के हमले से सर्वाधिक प्रभावित राज्य है। ए है राजस्थान, बी पंजाब, सी हरियाणा और डी गुजरात। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा राजस्थान। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, राज्यपाल कलराज मिश्रा, ध्यान रखना। अगला प्रश्न, किस राज्य सरकार ने चरण पादुका पहल की शुरुआत की है? यानी जो कोरोना वायरस के कारण जो प्रवासी मजदूर है वो पैदल चल के आ रहे हैं मध्य प्रदेश राज्य से, उनको चप्पल जूते उपलब्ध करवाएगी सरकार। इसका राइट आंसर डी होगा मध्य प्रदेश सरकार। अगला प्रश्न, किस देश ने डिजिटल मुद्रा को जारी किया है? ए है भारत, बी है चीन, सी है अमेरिका, डी है रूस। तो डिजिटल मुद्रा को जारी करने वाला देश है चीन, कोरोना वायरस को फैलाने वाला। इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न साथियों, विश्व संग्रहालय दिवस मनाया जाता है। यह मई महीने में मनाया गया और इस प्रकार का दिवस पूछा जाता है। वैसे मई महीने में बहुत सारे दिवस मनाए गए, उनका मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा आपके लिए ट्रिक के साथ। इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा, 18 मई को। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस की वजह से देशव्यापी लॉकडाउन को चौथी बार कब तक के लिए बढ़ाया है, यानी बढ़ाया था? इसका राइट आंसर ए होगा, 31 मई को। अब कोरोना वायरस सर्वप्रथम किस दिन लगाया था मुझे कमेंट करके बताना और अपना अनुभव दिखाना थोड़ा। किस देश ने विरोध के रूप में झंडे को जलाने पर प्रतिबंध लगाया था? यानी कि कोई भी मान लो उस देश में विरोध होता है तो उसमें किसी भी देश का झंडा नहीं जलाया जाएगा। इसका राइट आंसर सी होगा, जर्मनी। अगला प्रश्न आपके सामने, भारतीय RAILWAY ने यात्रियों को ट्रेन में यात्रा करने के लिए किस ऐप को अपने पास मोबाइल में रखना अनिवार्य किया है? इसका आंसर आता होगा आपको, इसका सही उत्तर भी होगा आरोग्य सेतु ऐप। ये क्या करता है? कोरोना मरीज की लोकेशन को ट्रैक करता है, ये बता देता है कि कोरोना का मरीज हमसे कितनी दूरी पर है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय डेंगू दिवस मनाया जाता है, तो ये मनाया गया 16 मई को। इसका राइट आंसर ए होगा। अगला प्रश्न, सिक्किम राज्य का स्थापना दिवस मनाया जाता है या हाल ही में मनाया गया? तो ये मनाया गया है 16 मई को। इसका भी राइट आंसर ए होगा। अब सिक्किम राज्य की स्थापना कब हुई थी मुझे कमेंट करके बताना। सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य के तेलिया रूमाल को जीआई टैग मिला है? अभी बहुत सारे राज्य को जीआई टैग दिया गया है, तो तेलिया रूमाल की बात करें तो ये तेलंगाना को दिया गया, इसका राइट आंसर भी होगा। और जम्मू कश्मीर की आपको पता होगा केसर को दिया गया था। हाल ही में फेड कप हार्ट अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, ये टेनिस प्लेयर सानिया मिर्जा बनी है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, मैं जल्दी से करा रहा हूं ताकि आपका समय नेक्स्ट नहीं और वीडियो आप अंत तक देख सकें पूरा। पाकिस्तान ने किस बांध के निर्माण हेतु चीन के साथ समझौता किया है? इस प्रश्न का राइट आंसर भी होगा डायमर भाषा बांध। और हाल ही में एक बांध के लिए और समझौता हुआ है, उसको भी आप ध्यान रखना। अगला प्रश्न, किस राज्य की शिशु मृत्यु दर सबसे खराब है? तो शिशु मृत्यु दर सबसे ज्यादा खराब किस राज्य की है? इसका राइट आंसर डी होगा, मध्य प्रदेश राज्य की है। मध्य प्रदेश की राजधानी की बात करें तो भोपाल है। अगला प्रश्न, मई 2020 में मनमीत सिंह वालिया का अट्ठावन वर्ष की आयु में कोरोना वायरस के चलते निधन हुआ। इनका संबंध था, तो इनका संबंध टेबल टेनिस से था। इसका राइट आंसर सी होगा, ये ध्यान रखना। अगला प्रश्न, विश्व आर्थिक मंच के वैश्विक ऊर्जा संरक्षण सूचकांक में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत है 74 स्थान पर। इसका राइट आंसर डी होगा। राज, Rajasthan Current affairs की हमारी काफ़ी क्लासें हो चुकी है, आप उनको जरूर देखना चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर। Rajasthan पुलिस की कोई तैयारी कर रहा है उसके लिए महिला बाल अपराध का पूरा कोर्स करवाया गया है, अपनी प्लेलिस्ट पर मिल जाएगा, चैनल भी जरूर देखना। कहां पर सरकार ने केवल स्वदेशी वस्तुएं बेचने का फैसला लिया है? इसका राइट आंसर ए होगा, पैरामिलिट्री फोर्स में स्वदेशी वस्तुएं ही बेची जाएगी। अगला प्रश्न, किस देश ने नई डिजिटल मुद्रा को जारी किया है? अतः इस प्रश्न का राइट आंसर भी होगा चीन। कोरोना वायरस को फैलाने वाला चाइना चाइना ने इसको जारी किया है। अगला प्रश्न, तत्पर कार्यक्रम की शुरुआत किस शहर में की गई? यह है जयपुर, भोपाल, भुवनेश्वर, रांची। अतः इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा, झारखंड की राजधानी रांची में तत्पर कार्यक्रम की शुरुआत की गई। अगला प्रश्न, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने एक वर्ष के लिए अपने वेतन का कितना प्रतिशत त्यागने का निर्णय लिया है? अतः इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, तीस प्रतिशत। ये कोरोना वायरस के चलते इन्होंने त्याग किया है अपने वेतन का। राष्ट्रपति का वेतन की बात करूं तो पाँच लाख राष्ट्रपति का वेतन होता है मंथली। अगला प्रश्न बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण, टिकटॉक कंपनी के वर्तमान सीईओ कौन है? अतः इसका राइट आंसर ए होगा, केविन मेयर। ये एक चाइनीज कंपनी है और हाल ही में टिकटॉक और यूट्यूब के बीच में विवाद हुआ है, इसलिए ध्यान रखना। अगला प्रश्न, किस राज्य ने अपने प्रदेश के शॉपिंग मॉल में शराब की बिक्री को मंजूरी दी है? अतः इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल। अगला प्रश्न, लॉकडाउन की वजह से दुनिया भर में कार्बन उत्सर्जन में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? ये एक फायदा हुआ है लॉकडाउन का। तो अतः इस प्रश्न का राइट आंसर भी होगा, सत्रह प्रतिशत गिरावट आई है। वीडियो आपको यदि अच्छा लग रहा है मित्रों तो लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब कर देना ताकि आने वाली अपडेट आपको मिलती रहे। चीन ने हाल ही में भारतीय सीमा के साथ किस स्थान पर घुसपैठ को बढ़ावा दिया है? इसका राइट आंसर ए होगा, लद्दाख। हाल ही में चाइना की सीमा जो सेना है वो लगी हुई है बॉर्डर के ऊपर, उधर इधर इंडियन सेना भी लगी हुई है। अगला प्रश्न महत्वपूर्ण, हाल ही में महाराणा प्रताप की कौन सी जयंती मनाई गई? अतः इस प्रश्न का राइट आंसर भी होगा चार सौ अस्सीवीं जयंती। महाराणा प्रताप की बात करूं तो इनका जन्म नौ मई पंद्रह सौ चालीस को हुआ था।
कुंभलगढ़ दुर्ग के बादल महल में। और हिंदी तिथि के अनुसार 1540 में यानी कि 9 मई को ज्येष्ठ शुक्ल की तृतीया तिथि थी, इसलिए इस वर्ष ये तिथि 25 मई को मनाई गई। 25 मई को मनाया गया था, ध्यान रखना। और महाराणा प्रताप की मृत्यु कब हुई थी, यदि आपको पता है, इतना नॉलेज रखते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इस प्रश्न पर मैंने चर्चा की थी काफ़ी पहले, यदि आपको याद नहीं हो तो मैं याद उस पंक्तियों के माध्यम से आपको दिलाता हूँ। चेतक पर चढ़ जिसने भाला से दुश्मन संथारे थे, मातृभूमि के खातिर जंगल में कई साल गुजारे थे। और भी समझ में नहीं आए तो और सुनो। हसीन तो बहुत होते हैं पर सभी रानी पद्मिनी जैसे नहीं होते, पूत तो सभी होते हैं पर महाराणा प्रताप जैसे सपूत नहीं होते। और भी नहीं समझ में आया तो और सुनो। सूरज का तेज भी फीका पड़ता था जब राणा तू अपना मस्तक ऊंचा करता था। थी राणा तुझ में कोई बात निराली, इसलिए अकबर भी तुझसे डरता था, इसलिए अकबर भी तुझसे डरता था। अरे आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे उस पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। अब तो मुझे लगता है आपको याद आ गई हो गया वो दिन जब हमने इस प्रश्न पर चर्चा की थी। तो साथियों ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे, आपको ये कैसे लगे, अच्छे लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने ज़्यादा से ज़्यादा प्यारे मित्रों को शेयर करें आगे। धन्यवाद साथियों, मिलते हैं अगले वीडियोज़ में इसी तरह।